Welcome to himjobsalert YouTube channel. दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश में होने वाली छब्बीस पदों के भर्तियों के बारे में। और ये भर्तियां होने वाली हैं केंद्रीय विद्यालय संगठन बनीखेत डिस्ट्रिक्ट चंबा हिमाचल प्रदेश में। यहाँ पर टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ के छब्बीस पद भरे जाने वाले हैं। यह भर्ती कॉन्ट्रैक्ट बेस पे होने वाली है, यानी कि दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए आपको रिक्रूट किया जाएगा। तो बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले पीआरटी और नॉन टीचिंग स्टाफ की। तो इनके यहाँ पर दस पद भरे जाने वाले हैं, जिनमें music teacher, counsellor, yoga teacher, sports coach, computer instructor, nurse, doctor, data entry operator और अन्य पोस्ट भरे जाने वाले हैं। बात करते हैं पीजीटी की, तो पीजीटी की नौ पोस्टें रखी गई हैं, जिसमें computer science, maths, physics, chemistry, biology, English, Hindi, accountancy, economics के पद भरे जाने वाले हैं। आगे बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। क्वालिफिकेशन यहाँ पे आपके लिए post graduate on concerned subject with BEd होना चाहिए। आगे बात करें टीजीटी की, तो इसके लिए आठ पद भरे जाने वाले हैं। इनमें साइंस, इंग्लिश, हिंदी, मैथ्स और संस्कृत, फिजिकल एजुकेशन और सोशल स्टडीज़ रहने वाले हैं। क्वालिफिकेशन इसके लिए भी graduate with concern subject with BEd होने चाहिए। तो दोस्तों इसके बाद आगे हम बात करने वाले हैं सैलरी के बारे में। तो दोस्तों सैलरी सैलरी जो मिलेगी आपको यहाँ पे फॉर टीचिंग स्टाफ के लिए पच्चीस से सत्ताईस हज़ार रहने वाली है और जो नॉन टीचिंग स्टाफ है उसके लिए बीस हज़ार से बाईस हज़ार रहने वाली है। ज़रूरी सूचना दोस्तों, यहाँ पर आपका डायरेक्ट इंटरव्यू होगा। कौन सी पोस्ट के लिए कौन सी डेट को इंटरव्यू होगा इसके बारे में हम डिटेल आगे बात करते हैं इम्पोर्टेंट डेट के बारे में। तो बात करें पीआरटी और नॉन टीचिंग स्टाफ की, तो आपका यहाँ पे छब्बीस तारीख को इंटरव्यू होगा। और बात करें यहाँ पे टीजीटी और पीजीटी की, तो आपका सत्ताईस तारीख को इंटरव्यू होने वाला है। बात करें इंटरव्यू वेन्यू की, तो आपका जो वेन्यू होगा वो KVS Banikhet रहने वाला है, आपको वहाँ पे जाना होगा। फॉर्मेलिटीज़ की बात बात करें तो आपको क्या क्या करना है इसके बारे में हम आपको बताते हैं। देखिए अभी तक इन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म अपनी वेबसाइट पे अपलोड नहीं किया है। I think एक या दो दिन के अंदर अंदर ये वहाँ पे अपलोड कर देंगे, तो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर लीजिएगा। वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ पे जैसे ही अपलोड करते हैं तो उसको आप फॉर्म को डाउनलोड कर लीजिएगा और उसको फॉर्म को भरने के बाद रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट को साथ में ले जाकर आपको वेन्यू में पहुंचना होगा, फिर आपका इंटरव्यू वहां पर लिया जाएगा। एक और बात ध्यान में रखनी है दोस्तों, ये रेगुलर रिक्रूटमेंट नहीं है। अगर यहाँ पे कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय आता है तो आपको वो पद उसी टाइम छोड़ना पड़ेगा, चाहे एक दिन के बाद ही आ जाए या एक साल के लिए। वैसे एक साल के लिए के ये कॉन्ट्रैक्ट रहने वाला है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर गवर्नमेंट जॉब्स और प्राइवेट जॉब्स की लेटेस्ट जानकारी आपको टाइम से मिलती रहे। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, कोई सजेशन हो तो प्लीज़ मुझे बताएं। और मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।